हलो एव्रीवन दिस इज़ श्रिवांगी और आज हम लोग यूनिट एट लोकल एरिया नेटवार्क में नेटवर्क डिवाइसे के बारे में पढ़ रहे थे तो नेटवर्क डिवाइसे में हम लोगों ने प्रिविश क्लास में हब्स शुचेज ब्रिज्ज रिपीटर्स के जी सब्सक्णा देख लिया है इसकसा साथ टाइफस अफ भी देखा था में लोगों ने तो आज की क्लास में हम लोग राउटर और गेटवे ये दो नेटवर्क डिवाईसें के वारे में पढ़ेंगे उसी के साथ साह मोग का अज शुचलैं के बारे में पढ़ेंगे ये ब देखेंगे, तो लेस्स स्टार्ट, वट इस राउटर, राउटर क्या है, इसको हम लोगों ने बहुत नाम सुना है, और ये सारे पॉइंट्स हम लोग पहले भी अल्रेडी पढ़ चुके हैं, कम्प्यूटर फंडामेंटर में, तो आई होप आप लोग इस नाम से वाकिब होंगे, तो राउटर is a device like a switch, तो राउटर क्या है, switch की तरह का ही डिवाइस है, that routes data packets based on their IP address, तो जिस तरह का IP address होते हैं, उस तरह के IP address को किस तरह वो identify करके उसको forward करते हैं, ये कौन देखता है, राउटर देखता है, तो राउटर is like a switch, that routes data packets based on their IP address, okay, router is mainly on network device, तो router क्या है, एक network layer का device है, तो हम लोग, first of all, मैंने बता दिया है, कि जब भी कभी किसी वे devices के बारे में पढ़ना है, तो हम लोग ये चीज़ देखेंगे, कि ये जो devices है, मेरे ये TCP IP के, कौन से, या network layer के, ये कौन से part पे ये वाक करता है, तो मेरा router जो है, वो कौन से layer पे काम करता है, network layer device है, तो ये धियान रखना है, हम लोगों को ये point करके रखेंगे, router is a network layer device, okay, final, routers normally connect LAN and WAN together, and have a dynamically updating routing table, based on which they make decision on routing the data packets, तो router गया करता है, ये LAN और WAN, दोनों का connection होता है, और routing भी क्या होता है, कि हर किसी भी नोड के पास, जब इसको connect करते हैं हम लोग, तो हर एक नोड का एक अपना routing table होता है, कि आपका destination क्या है, आपका initial कहां से है, आपका क्या मकसद है, ये आपके उस routing table के उपर लिखा होता है, तो जैसे जैसे आप note को update करेंगे, आपका routing table भी उसी तरह update होगा, okay, तो router normally connect, ये ध्यान रखना है, router normally connect LAN and WAN together, router divide broadcast domain of host connected through it, तो ये चीज़ हम लोगों को routing में ध्यान रखना है, routing में क्या करते हैं हम लोग, data packets जो होते हैं, उसको उस path के थूरू root करते हैं, मतलब हम लोग उसको detection देते हैं, कि आपको इस data packets को कौन से वे के थूरू pass कराना है, और हर एक node पे, ये ध्यान रखना है, हर एक node पे हम लोगों का एक routing table होता है, जिसका जैसे ही आपका node forward करेगा, या फिर data forward करेगा, उस routing table को update करना पड़ता है, तो उस routing table में क्या होता है, routing table में उस node के बारे में हर एक information होता है, कि उसका previous क्या था, इसका ये IP address क्या है, इसका next destination क्या है, इस packet का क्या काम है, clear, तो उस routing table का, जैसे जैसे हम लोग node की तरह forward करते हैं, उस routing table को भी forward करना होता है, तो हम लोगों को router में ये चीज ध्यान रखना है, कि router क्या है, is a switch-like device, तो जिस तरह का switch का device है, उसी तरह एक routing device है, router device है, जो की packet को, में इसका काम क्या है router का, जो की packet को root करता है, किस के basis पे, IP address के basis पे packet को root करता है, ओके, चलो, अब next one is gateway, gateway as the name suggests, is a passage to connect two network together, that may work upon different networking model, gateway का नाम ही होता है, gateway क्या होता है, एक तरह का रास्ता है, जहां पे, दो network मिलता है, तो gateway जिस तरह का हम लोग नाम समझ रहे हैं, gateway is a passage, where two network are connected together, okay, they basically work as the messenger agent that take data from one system, and interpret it and transfer it to another system, gateway में क्या होता है, एक system से वो data लेता है, okay, data लेने के बाद उसको interpret करता है, interpret करने का मतलब यह किस तरह का data है, इस data का क्या काम है, और इस data को कहां send करना है, तो वो data लेता है, interpret करता है, मतलब उस data के ऊपर वो decision लेता है, और देन उसको destination तक forward कर देता है, तो यह किस का काम है, gateway का, taking, interpret and then sending, clear, they basically work as the messenger agent, यह धिहान रखना है, messenger agent that takes data from one system, interpret it and transfer it to the another system, clear, gateway are also called protocol converter and can operate at network layer, फिर इसको ध्यान रखना है, gateway is also work on network layer, clear, gateway are generally more complex than switch or router, तो gateway का जो structure होता है, वो switch का structure जो होता है, और router का structure होता है, दोनों से ज़्यादा complex होता है, तो यह हम लोग को ध्यान में रखना है, router और gateway के बारे में, तो router क्या है, एक तरह का switch का device है, और यह भी network layer के उपर ही काम करता है, और इसमें क्या होता है, यह data packets को root देता है, किस के basis पे, IP address के basis पे, और gateway में क्या होता है, इस तरह जिस तरह से नाम सजिस्ट किया जा रहा है, gateway is a path, it is a direction, where two network are connected, okay, so gateway is also work on network layer, it is a messenger agent, clear it, it is a messenger agent which take data, then interpret and then send, clear, अब हम लोग आज, virtual land के बारे में पढ़ना है, what is virtual land, so virtual land और virtual local area network, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, VLAN और a logical group of computer, that appear to be on the same land, respective of the configuration of underlying physical network, actually क्या होता है, पहले सबसे पहले हम लोग VLAN का एक structure देखते हैं, ठीक है, this part is a switch, wait a minute, this part is a switch, and land क्या होता है, एक switch से हम लोग का एक physical wire निकला होता है, और उस wire से जितने भी computer connected होते हैं, वो क्या होते हैं, same group में होते हैं, तो अभी हम लोग पहले इस system के बारे में देखते हैं, यह है क्या, उसके बाद इसमें हम लोग LAN और VLAN को अलग-अलग करेंगे, this is a switch, switch part, और bridge, जो भी बोलते हो switch, bridge आप जैसे आपका network devices है, आप network devices इसको समझ सकते हो, इस network device एक physical तरह का wire है, जिससे क्या हो रहा है, यह wire एक इधर गया, एक इधर गया, लैन की structure बता रहे हो, जिस तरह का LAN होता है, और इस wire से जितने भी computer connected है, वो क्या है, group A, एक group के है, this part is group B, this part is group C, तो यह क्या है, एक simple LAN का structure है, अब हम लोग इसमें, BLAN क्या करते हैं, BLAN में क्या होता है, suppose हम लोग को एक virtual LAN बनाना है, तो virtual LAN बनाने के लिए, suppose कि switch को, हम लोग दो part में divide कर देता है, मतलब दो part में तोड़ देता है, जैसे यह switch है, इसको दो part में तोड़ देना, तोड़ने के बाद one part में एक लगा देना, दूसरे part में दूसरा लगा देना, लेकिन यह क्या है, physical breaking नहीं है इसके लिए हम लोगों को अंदर का breaking करना पड़ेगा मतलब software से इसको किस तरह हम लोग connect करेंगे तो देखिए आप यहाँ देख पा रहे हो इस structure पे देखो red part is VLAN listen red part is VLAN A green part is VLAN B and blue part is VLAN C तो आप देखो इस एक तरह के network में आपके red, green and blue तीनो तरह के virtual land A, B, C दिख रहे हैं मतलब एक ही group में हम लोग तीनो virtual land को हम लोग connect कर पा रहे हैं इससे क्या हो रहा है मतलब यह जो red part है यह एक तरह का network है जिसका एक connection यहाँ है एक यहाँ है यहाँ है मतलब इसके sub parts आपके different land के साथ भी mix हो सकते हैं मतलब suppose कि उस virtual land A को इस functionality के साथ work करना है तो वह वहाँ भी exit कर सकते हैं इस functionality को virtual A को काम करना तो यहाँ भी exit कर सकते हैं तो जहाँ पे उसके functionality मैच करेंगे वहाँ पे वो एक साथ connect हो सकते हैं आप इसके definition को देखते हैं आप लोग I hope कि आपको यह picture clear होगा यह मेरा एक simple land है जब हम लोग इसको differentiate कर दिये हैं कि red part is virtual land green part is virtual land B and blue part is virtual land C तो आप आप देख रहे हो कि एक ही group में इस switches के एक ही part में आपको तीनो virtual land देख पा रहे हैं ठीक है आपको वो image अच्छे से clear हो जाएगा virtual local area network और virtual land are logical group of computers that appear to be on the same land irrespective of the configuration of underlying physical network मतलब हम लोग को physically उसको clear मतलब break नहीं करना है उसके अंदर हम लोगों को उसके अंदर के part से उसको connected करना है network administrator partition the network to match the functional requirement of VLAN so that each VLAN compromise of a subset of ports on a single or multiple switches or bridge ये line देखना है network administrator कौन break करता है network administrator अब विसी बात है कोई भी administrator ही उस network devices के साथ break या फिर connection कर सकता है partition the network to match the functional requirement of VLAN so that each VLAN compromise of a subset of ports on a single or multiple switches or a basis क्या हो रहे है कि आपके एक ग्रूप के लाइन में आपके तीनो वर्चोल लाइन एपियर हो रहे है ऐसा क्यों क्योंकि उसको क्या करना है functional requirement को match करना है मतलब उसके functional requirement और इसके functional requirement सब के same है तो उस तरह के LAN को जबकि वो different different groups से आते है but उसको same LAN के ऊपर हम लोगों ने connect किया हुआ है क्यों? क्योंकि उसके functional requirement से उसको match कराना है इसमें क्या है कि यह LAN से separate है यह LAN जैसे नहीं है LAN में क्या हो रहा है आपका एक switch से अगर तीन वायर जा रही है तो एक वायर वाले जितने भी computer एक दुसरे से connected है वो क्या है आपके group A के computer है तो second wire से जितने भी computer आपके connected है वो group B के computer है और third से आपके जो भी है वो group C के connector है तो आप group A में भी हम लोगों ने different virtual LAN लगा रखा है क्यों? क्योंकि उसके जो functional requirement है वो क्या कर रहा है? match कर रहा है that's why उसका connection क्या हुआ है तो यह हुआ मेरा virtual LAN जो की मेरे LAN से separate होते हैं लेकिन वो आप लोग इस पर भी ध्यान दोगे लेकिन वो same LAN के उपर काम करता है और आप लोग ध्यान दोगे जब भी हम लोग virtual LAN के बारे में बात करते हैं तो हम लोग physically उसका partition नहीं करते हैं क्लिर virtual LAN में हम् लोग LAN स्विच का physically partition नहीं करते है physically partition का क्या होता है उसको two part या three part में break नहीं करते है इसको हम लोग logical partition करते है यहाँ देखे logical group of computer logical partition करना मतलब उस switch के अंदर पार्ट के साथ deal करना अंदर के पार्ट में मतलब एक पोड को हम लोग किस तरह अलग अलग कंप्यूटर से अटाच करेंगे यह हुआ मेरा वर्चुल लैंड उसका लॉजिकल कनेक्टर ठीक है लॉजिकल ग्रूप कंप्यूटर अब हम लोग फीचर से अफ वर्चुल लैंड देखते हैं कि वर्चुल लैंड क्या है कहाँ वर्चुल लैंड और वॉजिकल लैं फॉर्म फॉर्म्स सब… नेट्वॉच गूरूपिंग टूगेदर… डवाइसे अंप्यूप लफैसे इंपแरटि फिजिकल लैं मेरा रहुए है तो जो फीजिकल लेन होते हैं फीजिकल लेन 这 वर जो हम लोग उने वायर देखा था प्रृवेस उस वायर के साथ किस तरह बर्टोलन लाइंग नेग section किया हुआ था वह तोगेदर डिवाइसे ओन सेपरेट वर्चुल लैंड थीक है सेकेंड फीचर क्या है वर्चुल लैंड फंक्शन एट लेयर टू ध्यान रखेंगे वर्चुल लैंड कहां पर वोक करता है लेयर टू जो कि क्या है डीटा लिंक लेयर अप द ओ ओ एसाई मॉडल ओ एसाई तो वर्चुल लैंड में हम लोग एक से ज़्यादा स्विचे और ब्रिजस को एड़ कर सकते हैं जिससे और भी डिफरेंट डिफरेंट मॉल्टिपल इंडिपेंडेंट वर्चुल लैंड क्रिएट हो सकें चिक है यूजिंग वर्चुल लैंड नेट्वर्क अड्मिस्ट् लार्ड नेट्वर्क अड्मिस्ट्रेटर क्या करता है का इस प्रेंड इंडिफरेंड टू मिल्टिपल नेट्वर्क डिपेंडिंग अपन दर फ़ंग्श्णल लैंड सिक्यूरिटी रिकोरमेंट आप लोग यहां देखिए ये एक सिंगल स्विच है जिसको क्या किया और different different virtual lands को sub grouping किया हुआ है, ठीक है, ओके, ये मेरे क्या थे, virtual land का features, अब हम लोग virtual lands के types के बारे में देखते हैं, virtual land are divided into three parts, first one is protocol virtual land, second one is static virtual land, and our third is dynamic virtual land, तो protocol virtual land में क्या होता है, जो भी आपके उस network के उपर traffic होते हैं, उस traffic को जब हम लोग protocols के basis से clear करते हैं, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, protocol virtual land, इसका नाम से clear है, protocol जहां use हो virtual land के उपर उसको क्या बोलते है protocol virtual land तो जब ही कभी traffic को handle किया जाए this network के उपर through protocol that protocol that land is known as protocol virtual land ठीक है a switcher business celebrates forward and discard frames and come based upon the traffic protocol तो traffic protocol के basis पे जब भी कभी traffic को मतलब protocol के साथ traffic को clear किया जाए उसको हम लोग क्या बोलते है virtual land second one is port based virtual land port जो second one is static virtual land है उसका एक और नाम है ध्यान रखेंगे हम लोग clear करें port based virtual land this is also called static virtual land ठीक है here the network administrator assign the ports on switch bridge or a virtual network तो port based virtual land या फिर static virtual land में क्या होता है जो network administrator होते हैं वो decide करते हैं कि इस network को कौन से port से connected होना चाहिए ठीक है तो इसमें decision कौन लेता है network administrator और port based को ही हम लोग क्या बोलते हैं static भी बोलते हैं ध्यान रखना है number 3 is dynamic virtual land here the network administrator simply define network membership according to device characteristics उसमें क्या होते हैं port में जो network administrator होते हैं वो decide करते हैं कि ये कौन सा port आपको मिलना चाहिए but dynamic में क्या होते हैं कि आपको एक member decide करता है network administrator मतलब आपका group decide करता है कि आपको कौन सी group में जाना है तो dynamic virtual land में कोई port decide नहीं करता है network administrator इसमें simply defines network membership मतलब network कौन से member का है and according to device जिस तरह का device का आपका characteristic होगा उसी हिसाब से आपको grouping दिया जाएगा तो यहाँ पे dynamic में network administrator grouping decide करता है और static में network administrator port decide करता है बस यहीं दोनों में difference है एक और क्या है protocol जिसमें traffic को handle किसके through किया जाता है प्रोटोकॉल के जरिये तब वो क्या कहलाता है protocol virtual land ठीक है I hope आप लोगों को तीनो topic clear हुआ हो अगर आप लोगों कोई भी problem हो तो आप लोग पूछ सकते हो Thank you